Hi everyone, welcome to First Investment and my name is Shivansh Bhasin. आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड कर सकते हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी का सेटअप क्या रह सकता है। कल है last day of this month, May month की बात हो रही है एंड प्लस अगर हम लोग बात करें तो जून की एक्सपायरी स्टार्ट हो चुकी है। कैसे करना है जून की एक्सपायरी पे ट्रेड, कौन से बेस्ट स्विंग ट्रेड्स हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा। तो मैंने एक जून की एक स्विंग ट्रेड की लिस्ट बनाई हुई है जो कि वीडियो मैं कल आप लोगों के सामने प्रेजेंट करूंगा। कम से कम दस बारह स्टॉक्स हैं, उसमें से पाँच छः स्टॉक्स आप लोगों को प्रेजेंट करे जाएंगे एंड इन बिटवीन पाँच छः स्टॉक्स आप लोगों को इस वीडियो के फॉर्मेट में बताते रहेंगे। ठीक है, सो आज की वीडियो कुछ अलग होने वाली है क्योंकि आज के पांच स्टॉक्स मैंने इंट्राडे के लिए ही सिलेक्ट करे हुए हैं, एक शायद स्विंग ट्रेड का स्टॉक हो, और यहाँ पे मैंने कुछ अलग थ्योरी जो मैं बहुत टाइम से सोच रहा था, जो मैं प्रैक्टिस कर रहा था, उसे इंप्लीमेंट करके मैंने आज के स्टॉक्स को फाइंड करा है। आप लोगों को देखने में लगेगा कि नहीं सर जैसा आप बता रहे हो वैसा भी आप पहले बताते थे, देखने में यस आपको वैसा लगेगा क्योंकि मैंने कुछ चीज़ें हाइड करी हुई हैं जिसके थ्रू वो फाइंड करे हैं। तो अभी हम लोग सिर्फ टेस्ट करने वाले हैं कि कल के स्टॉक्स कैसा परफॉर्म करेंगे। दो तीन दिन में वैसे ही स्टॉक्स आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। अगर वो बढ़िया जाते हैं तो इसी के बेसिस पे हम लोग अपने स्टॉक सिलेक्शन को स्टार्ट करेंगे और इसके बारे में मैं आप लोगों को बहुत जल्दी भी बताऊंगा कि मैंने क्या सिलेक्शन करा था, कैसे फाइंड करे थे इन पर्टिकुलर स्टॉक्स को। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई, चलते हुए हमारी प्रेजेंटेशन पसंद आई स्टॉक सिलेक्शन की, so please like this video, let's aim for fifteen hundred likes. And अगर आप लोग सब्सक्राइब करते हैं तो और एजुकेशनल कंटेंट्स आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड होते रहेगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं हम लोग अपने चार्ट्स की तरफ आ चुके हैं। सबसे पहला स्टॉक है H C L Tech. H C L Tech आप लोगों को बाय करने की सलाह दी जा रही है। मैं आप लोगों को टाइम फ्रेम भी बताते रहूंगा कि आप लोग अपने आप ये स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सके अपने ही चार्ट्स पे। सो, सबसे पहले टाइम फ्रेम हम लोग देख रहे हैं एच सी एल टेक का one hour time frame. One hour के टाइम फ्रेम पे आप लोगों को यहाँ पर विजिबल होगा कि एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है, एक बुलिश हेड एंड शोल्डर, एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर पैटर्न यहाँ पर बना है। हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनने के बाद अब यहाँ पर आप लोगों को साइकोलॉजी में ध्यान देना होगा। ठीक है, देख रहे होंगे जब हेड एंड शोल्डर पैटर्न का एक ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पर सस्टेन करा है, बहुत टाइम ये सस्टेन करा है, बहुत कैंडल सस्टेन करी है, eventually it gave a breakout. Breakout देने के बाद नीचे आया, फर्स्ट टाइम इसने एक बार यहाँ पर रीटेस्ट करा, रीटेस्ट करने के बाद अब दोबारा ऊपर ये जा रहा है। ठीक है, आई थिंक यहाँ पर ये जो लेवल है नाइन थर्टी, नाइन फोर्टी का जो लेवल है, नाइन फोर्टी का लेवल एक स्ट्रॉन्ग लेवल है, यहाँ पर एक अच्छा सपोर्ट है। अगर मैं टू हंड्रेड डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लगाता हूं तो आप देख रहे हैं एग्जैक्ट इस लेवल पे सपोर्ट ले रहा है। इसके अलावा अगर मैं फिफ्टी डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लगा रहा हूं तो देख रहे होंगे कि यहां पर भी एक सपोर्ट ले रहा है। अगर fifty day exponential moving average का के ऊपर चली जाती है, 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज नीचे आ जाती है और 50 day exponential moving average cross कर देती है 200 डे को, तो एक अच्छी मोमेंटम इसके अंदर देखने को मिल सकती है। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक को ध्यान रखेगा। अब बाय कब करना है, तो बाय के लिए हम लोग चलते हैं 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे। 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे जब हम लोग चल रहे हैं तो यहाँ पर आप लोगों को विजिबल होगा कि मैंने एक अपर रेजिस्टेंस की एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को लग रहा है अब ये एक लेवल है, एक हर्डल है, इस हर्डल के ऊपर जब ये निकलेगा एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। ऊपर गया, नीचे आया एंड फिर ऊपर गया, ठीक है। सो यहाँ पर हमें बाय करना है। हमारे जो टारगेट्स होंगे, टारगेट्स हमारे होंगे दिस लेवल, ठीक है। मैं आप लोगों के लिए टारगेट्स बता देता हूँ। हमारा जो टारगेट है वो ये ट्रेंड लाइन का है, ठीक है, बिकॉज जो प्रीवियस स्विंग हाई है, आई होप आप लोग समझ रहे होंगे, मैंने सारे हाइज को कनेक्ट करते हुए एक ट्रेंड लाइन बनाई। ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आएगा, ब्रेकआउट आते ही एक बिल्कुल क्लोजेस्ट रेजिस्टेंस है, सो हमें वहां पर तो बाय करना नहीं है। जैसे ही रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट आता है हम लोग बाय करेंगे। जो प्रीवियस स्विंग हाई था, जो ब्लू कलर की लाइन आपको दिख रही है, that should be our target. अब बात करते हैं बाय कहां करना है। बाय करना है हमें फोर नाइन फोर्टी एट के ऊपर, 948 के ऊपर हमें बाय करना है। हमारे 955 से लेके 957 तक के टारगेट्स होंगे, जो कि 9-10 रुपए है एच सी एल टेक के अंदर, जो हमें इंट्राडे में आराम से दे सकता है। इस स्टॉक अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर ऐड करेगा। Let's move to our next stock. So next stock जो हमारा है वो है बालकृष्णा इंडस्ट्रीज। बालकृष्णा इंडस्ट्रीज का टाइम फ्रेम की बात करूँ तो 1 आवर का चार्ट है ये, एंड आप लोगों को यहाँ पर क्लियरली दिख रहा होगा कि एक रेंज के अंदर, एक चैनल के अंदर काम कर रहा है। अपर वाली जो लाइन है जो आप लोगों को पर्पल कलर की लग रही है, जिसपे हम लोगों ने ग्रीन कलर के सर्कल्स बना रखे हैं, that act as a resistance, वहां पर एक रेजिस्टेंस की तरफ एक्ट कर रहा है, और जो लोअर लाइन है वो सपोर्ट की लाइन है। तो आप देख रहे हैं कि रेजिस्टेंस और सपोर्ट के रेंज के अंदर एक चैनल के अंदर ही काम कर रहा है। प्लस अगर आप देखेंगे कि इस लेवल से एक फॉल आया, फॉल आने के बाद ऊपर गया, दोबारा नीचे आया, it created a double bottom type of scenario. इसने एक डबल बॉटम सिनेरियो क्रिएट करा और यहां से अब ऊपर जा रहा है। अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज गाइस, अगर आप लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं सो यहाँ पर चार्ट्स देखना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है और यहाँ पर क्वालिटी इसके लिए इंपॉर्टेंट है। सो अगर आप लोग वीडियो देख रहे हैं यूट्यूब के अंदर तो आप लोग सेटिंग्स पे जाइए, वहां पर आप क्वालिटी करिए 1080p, तो आप लोगों को चार्ट्स और स्ट्रक्चर बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा, वीडियो क्वालिटी और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी, ठीक है। सो यहाँ पर अगर मैं एक ट्रेंड लाइन और ड्रॉ करना चाहूँगा टॉप टू बॉटम, ठीक है। सो हमें पता चल रहा है अगर मैं अपर रेजिस्टेंस लाइन को भी हटा दूं तो ये देख रहे हैं एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न है और इसका ब्रेकआउट ये दे चुका है, इसका ये ब्रेकआउट दे चुका है। अब आप देखेंगे ब्रेकआउट देने के बाद ये वाली कैंडल ने रीटेस्ट करा है। सो अब चलते हैं 15 मिनट पे और देखते हैं कि कैसे ट्रेड करना है, ठीक है। So let's move to 15 minutes time frame.
जब 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे हम लोग आते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को विजिबल होगा कि ये ब्रेकआउट दिया, यहाँ पर रीटेस्ट करा है। अब आप देखिएगा रीटेस्ट करा हो ना करा हो, बट यहाँ पर एक हैवी रेजिस्टेंस है जो कि फेस करके स्टॉक नीचे आया है, ठीक है। I hope you are getting my point. So हमें क्या करना है, हमें सेम स्ट्रक्चर को फॉलो करना है। हमें यहाँ पर ऊपर जाएगा, नीचे आएगा एंड फिर एक बार ये दोबारा ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर जब इस लेवल का ब्रेकआउट होगा तो ही हम लोगों को बाय करना है। लेवल मैं दोबारा बता देता हूँ, करंट प्राइस है 2190 रुपीस का। जैसे ही 2200 का लेवल ब्रेकआउट देता है बालाकृष्ण इंडस्ट्रीज के अंदर, you can go for a buy. अब बात करते हैं टारगेट्स की। देखिए सबसे ऊपर वाला जो टारगेट है वो तो रेंज है जो कि एक चैनल चलते हुए आ रहा है, तो यहाँ तक के टारगेट्स हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट हमें चाहिए क्लोजेस्ट टारगेट, हमें 30-40 पॉइंट इंट्राडे की मूवमेंट पे इंपॉर्टेंट नहीं है। तो मैं क्लोजेस्ट टारगेट मान के चल रहा हूँ जो कि प्रीवियस रेजिस्टेंस था, जो कि ये लेवल है, जो कि प्रीवियस स्विंग हाई है। तो ये है 2218 से लेके 2220 का लेवल, ठीक है। तो ऑलमोस्ट अगर आप 2200 पे बाय करते हैं तो 15 टू 20 पॉइंट्स की मूवमेंट बालाकृष्ण इंडस्ट्रीज दे सकता है। तो ये आपके टारगेट्स होने चाहिए। आई होप आप लोग मेरी बात को समझ गए होंगे कि मैं क्या बताना चाह रहा हूं, ठीक है। आई होप आप लोग यहां पर समझ गए होंगे। Let's move to our next stock. Next stock है हमारा CESC। CESC का भी हम लोगों ने 1 आवर का टाइम फ्रेम ओपन करा हुआ है एंड यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक चैनल पे चल रहा था, एक राइजिंग चैनल के अंदर ये स्टॉक काम कर रहा था, एक रेजिस्टेंस और एक सपोर्ट पे ये स्टॉक काम कर रहा था। इवेंचुअली हुआ क्या, आप देखेंगे कि इसने इस पर्टिकुलर लेवल का देख रहे हैं एक ब्रेकडाउन दिया, एक राइजिंग चैनल का ब्रेकडाउन दिया, रीटेस्ट करा, दोबारा नीचे आया। नीचे आने के बाद एग्जैक्ट इस लेवल पे सपोर्ट लिया, ऊपर दोबारा गया, रीटेस्ट करा अपने ट्रेंड लाइन को और दोबारा नीचे आया। तो ये एक लेवल एक सपोर्ट का काम कर रहा है। क्यों? अगर आप देखेंगे पहले ये एक रेजिस्टेंस का काम करता था, जब इसका ब्रेकआउट दिया फर्स्ट टाइम सपोर्ट एंड यहाँ पर सेकेंड टाइम सपोर्ट। सो अगर जब ये लेवल ब्रेक करेगा तो ही हमारे लिए एक सेलिंग प्रेशर अच्छा सा हमें देखने को मिलेगा। सो अगर मैं करंट प्राइस की बात करूं तो करंट प्राइस ट्रेड कर रहा है 668 CESC का। हमें शॉर्ट कहाँ करना है? हमें शॉर्ट तभी करना है जब ये 663 के नीचे जाना स्टार्ट करता है। हमारा टारगेट क्या होगा? हमारा टारगेट होगा 640 रुपीस का, 645 या 640 रुपीस का इन बिटवीन हमें टारगेट्स फाइंड करने हैं, जो कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 15 रुपए के आसपास, 15 से 20 रुपए के टारगेट्स हैं। अब 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं, स्टडी करते हैं कि कैसे हमें शॉर्ट पोजीशन बनानी है। आप देख रहे हैं एग्जैक्ट इस लेवल के नीचे क्लोजिंग देखने को नहीं मिली है, जो कि 663 का लेवल है। अगर कल ये 663 के नीचे कैंडल क्लोजिंग करता है, आप लोग एक शॉर्ट पोजीशन बना के चलिए। क्या करना है आप लोगों को, ये ट्रेंड लाइन एक मैंने ड्रॉ करी हुई है।
ठीक है, आप लोगों को ट्रेंड लाइन को अपने स्टॉप लॉस की तरफ मेंटेन करना है, यानी कि अगर ट्रेंड लाइन के ऊपर दो कैंडल क्लोज हो जाती हैं तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया। अगर ये ट्रेंड लाइन को फॉलो करते करते नीचे आ रहा है तो आप लोग अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते रहिए डाउन साइड और अपने टारगेट्स को मेंटेन करते रहिए। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोगों को एक स्ट्रैटेजी बना के चलनी है सीईएससी के अंदर। क्या मतलब बोला, ये कैंडल ने ब्रेकडाउन दी, ब्रेकडाउन देने के बाद आपने स्टॉप लॉस बना लिया कि ट्रेंड लाइन के ऊपर अगर दो कैंडल क्लोज होती है तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया, और वो जितना नीचे जा रहा है उसे जाने दीजिए, अपनी ट्रेंड लाइन को एक्सटेंड करते रहिएगा। ठीक है, हमारा अल्टीमेट टारगेट है 645 से 640, जो कि मुझे लगता है कल के trading सेशन के अंदर दे सकता है अगर एक तमीज का ब्रेकडाउन आता है तो। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। अगर आप लोगों को ये स्ट्रक्चर समझ में आ रहा है तो please like this video, subscribe to our channel. Let's move to our next stock. So next stock है हमारा ल्यूपिन। ल्यूपिन का भी हम लोगों ने वन आवर का टाइम फ्रेम ओपन करा हुआ है एंड यहाँ पर आप लोग क्लियरली इसका चार्ट्स देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता हूँ कि एक्चुअल में है क्या इस चार्ट्स के अंदर। आप लोगों को लग रहा होगा, देखिए एक तो आप लोगों को रेजिस्टेंस लाइन पता है बिकॉज वो पर्पल होती है, ग्रीन लाइन आपको पता है जो कि सपोर्ट का एक्ट करती है। अब ये मैंने क्यों ग्रीन नहीं बनाई और मैंने ग्रीन ये क्यों बनाई, आप लोगों को देख के लग रहा होगा कि यार ये सपोर्ट होना चाहिए, ये वाला सपोर्ट क्यों बनाया है सर ने। ठीक है, तो अगर आप देखेंगे, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये सिर्फ एक टाइम है और ये सिर्फ एक टाइम है। अब आप इस वाली ग्रीन लाइन को फॉलो करिए, first time support, second time support. जब सपोर्ट का इसने ब्रेकडाउन करा एग्जैक्ट इस लेवल पे तो एक बार वो नीचे गया, उसके बाद that support become resistance here and here. जब रेजिस्टेंस का इसने इस कैंडल के साथ एक ब्रेकआउट दिया, उसके बाद यहां एक सपोर्ट, यहां एक सपोर्ट एंड यहां पर एक सपोर्ट। सो देख रहे हैं मल्टीपल सपोर्ट्स हमें इस लाइन पे देखने को मिल रहे हैं और that act as a very good support. अब आप देख रहे होंगे कि यहां पर इसने एक ट्रिपल बॉटम क्रिएट करा है। आप देख रहे हैं यहां पर एक ट्रिपल बॉटम क्रिएट करा है, प्लस जो डाउन ट्रेंड की तरफ ही है, मतलब हाइस नीचे शिफ्ट हो रहे हैं, जो लोज हैं वो एक जगह स्टेबल है, यानी कि एक क्लियर ब्रेकआउट का इंडिकेशन है। अब आप देखेंगे कि इसके अंदर यस एक ब्रेकआउट आया, इधर साइड आप देख रहे हैं एक क्लियर ब्रेकआउट हमें देखने को मिला। अगली कैंडल एक पॉज कैंडल बनाई, एक इनसाइड कैंडल फॉर्म करी है। ठीक है, अब कैसे ट्रेड लेना है, अब आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ पर तीन दो डॉटेड लाइंस आप लोगों के लिए मेंटेन करी हुई है। मैं यहाँ दिखा देता हूँ, ये देख रहे हैं दो dotted lines, that should be our target, ये हमारे टारगेट्स हैं। ठीक है, first target is 1218, second target is 1228 rupees and third target is 1238 rupees. तीनों का डिफरेंस 10-10 रुपए का है। पहला टारगेट यहां से 10 रुपए ऊपर, सेकंड टारगेट 10 रुपए ऊपर, थर्ड टारगेट 10 रुपए ऊपर। ठीक है, तो आप लोग अपनी स्ट्रैटेजी इसके अकॉर्डिंग बना सकते हैं। यानी कि अगर आप लोग 100 शेयर्स बाय कर रहे हैं तो 25 शेयर्स या 30 शेयर्स आप लोग 1218 पे एग्जिट कर सकते हैं, 30 शेयर्स 1228 पे एंड 40 शेयर्स आप लोग 1238 पे एग्जिट कर सकते हैं अगर वो इंट्राडे पे आता है। ठीक है, let's move to 15 minutes time frame and study this कि ब्रेकआउट कहां पर होगा और हमें एक्चुअल में एंट्री कहां लेनी है। सो, जब हम लोग 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे पहुंचे हैं तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे पता चल रहा है ये एक ट्रिपल बॉटम क्रिएट हुआ है एंड इस जोन का इसने एक अच्छा सा ब्रेकआउट दिया है। देख रहे हैं इस जोन का ब्रेकआउट दिया एंड रिटेस्ट कर रहा है। सो, हमें बाय करनी है इस पर्टिकुलर स्टॉक को अबव 1209 के ऊपर। जब 1209 के ऊपर ल्यूपिन निकलना स्टार्ट होगा 15 मिनट की कैंडल के ऊपर we will go for a buy. But इस पे आपको वेट करना है कि ऐसा नहीं अगर ऊपर गैप अप खुलता है और वहां से रेगुलरली नीचे आ रहा होगा तो trading अपॉर्चुनिटी नहीं है। यहां पर मिनी ट्रेडर्स मिस्टेक करते हैं मेरे लेवल्स को ध्यान से नहीं सुन के। अगर मैंने बोला 101 रुपए पे बाय करना है, अगर वो 101 5 पे खुलता है, 102 पे खुलता है और वहां से रेगुलरली नीचे आ रहा है, उसके ऊपर जा ही नहीं पा रहा, सो यानी कि वहां पर एक बेस्ट जोन नहीं था बाय करने के लिए। I hope you are getting my point. So पहले चार्ट्स को रीड करना, उसके बाद ट्रेड करना। सो यहाँ पर एक सौ नौ रुपये दो बारह सौ नौ के ऊपर बाय करना है, 1209 के is a very good opportunity to buy this stock for a target of 1218, 1228, 1238 rupees. ठीक है, I hope you all are getting my point. यहाँ पर आप लोग एक ट्रेड लेकर चल सकते हो। अगर ये अब ये रीटेस्ट करने आ रहा है तो बाउंस डेफिनेटली करेगा। Let's move to our next stock. So next stock और हमारा लास्ट स्टॉक है इंडिगो। इंडिगो एयरलाइंस की मैं आपको बात कर रहा हूँ और इसमें मैंने डेली चार्ट्स ओपन करा हुआ है। डेली चार्ट्स पे आप लोगों को दिखने में ही लग रहा है कि ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा है, एक चैनल के अंदर काम कर रहा है। चैनल पे एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस, अपने सप्लाई जोन पे ये ट्रेड कर रहा है। सो क्या यहां से एक सेलिंग आ सकती है? डेफिनेटली आ सकती है। क्या यहां पर एक ब्रेकआउट दे सकता है? डेफिनेटली दे सकता है। सो हमें किस साइड ट्रेड करना है वो मैं आप लोगों को बताता हूं। देखिए, सेलिंग साइड आने के लिए यहां पर इसको एक बियरिश कैंडल, एक तमीज की बियरिश कैंडल बनानी पड़ेगी और ब्रेकआउट आने के लिए इसको इस जोन के ऊपर जाना पड़ेगा। सो, हमारे लिए अभी बियरिश कैंडल तो दिख नहीं रही है, जोन के ऊपर जाने के चांसेस ज्यादा लग रहे हैं। सो, कैसे ट्रेड करना है इस पर्टिकुलर स्टॉक को वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। सबसे पहली चीज मैं बताता हूँ, अगर इसका ब्रेकआउट आता है और वो सस्टेन होता है तो इसके टारगेट्स कहाँ तक जा सकते हैं, सबसे पहले उसकी बात करते हैं, बिकॉज ये एक स्विंग ट्रेड भी बन सकता है। सो, आप देख रहे हैं कि ये एक रेंज है, ये टॉप है और ये बॉटम है। सो, इस रेंज का जितना डिफरेंस है उतना ही हम अपना टारगेट मान के चलते हैं कि वहां तक स्टॉक जा सकता है। ठीक है, सो अगर इस रेंज का ब्रेकआउट आता है तो ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 2000 2050 तक स्टॉक जा सकता है, इसकी कैपेबिलिटी है। अब बात करते हैं कि कल के trading सेशन पे क्या करना है। So let's open 15 minutes time frame.
पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम जब मैंने ओपन करा तो यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि अप मूव आई, इस जोन के ऊपर इसने कोई भी कैंडल की क्लोजिंग नहीं करी है। यस, पंद्रह मिनट पे ये ऊपर डेफिनेटली गया है, बट क्लोजिंग इस जोन के नीचे देखने को मिली है। It's a very good sign. क्या साइन है कि अभी इसके ब्रेकआउट की तैयारी हो रही है। अगर ये पंद्रह मिनट का कैंडल 1788 के ऊपर क्लोज करता है, इस जोन के ऊपर अगर पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज होती है, yes we can go for a buy. हम लोग एक बाय के लिए जा सकते हैं, दस से पंद्रह रुपए बहुत इजीली मिल सकते हैं। सो आपको करना क्या है, अगर एग्जैक्ट इसी लेवल पे ओपन होता है तो आप लोग को, को एक ट्रिगर पॉइंट लगाना होगा कि जैसे ही ये 70, 90, 70, 88 पे आए, मेरा ये अपने आप स्टॉक बाय हो जाए। दस रुपए का टारगेट रखिए, वो बहुत इजीली अचीव हो जाएगा, within a minute, within a two minutes achieve हो जाएगा और वहां पर अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। ठीक है, ये इंट्राडे हुआ। और अगर आप लोग स्विंग trading करना चाहते हैं तो ये आप लोगों को एक क्लियर ब्रेकआउट का वेट करना पड़ेगा, एक रीटेस्ट का वेट करना पड़ेगा, तो ही trading opportunity on a swing trade आप बना सकते हो। अगर एक पंद्रह मिनट की कैंडल पे स्विंग ट्रेड बनाओगे तो वो एक रिस्की हो सकता है। आई होप मैंने आप लोगों को सारी नॉलेज स्टॉक वाइज प्रोवाइड करवा दी होगी। Let's move to Nifty and bank Nifty and study की उसमें क्या हो रहा है। सो, आप लोगों के सामने मैंने निफ्टी का चार्ट ओपन करा हुआ है। यहाँ पर हम लोगों ने सिर्फ दो लाइंस को ड्रॉ करा हुआ है। पहली लाइन जो आप लोगों को सबसे ऊपर दिख रही होगी, that should be the all time high, जो प्रीवियस ऑल टाइम हाई इसने क्रिएट करा था फिफ्टींथ ऑफ फेब 2021 पे, आज के दिन मतलब फ्राइडे के सेशन पे उसका ब्रेकआउट हुआ, उसी के ऊपर सस्टेन कर रहा है। दूसरी लाइन एक ये है जो कि एक सपोर्ट का काम कर सकती है अगर बाय चांस मार्केट यहां से फॉल करती है तो। ठीक है, अब यहां पर हमें देखना है, थोड़ा सा जूम करते हैं। जूम करने के बाद आप देखेंगे कि इसके ऊपर कल के ट्रेडिंग सेशन पे हुआ क्या था, फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन पे, उसको हम लोग चेक करते हैं। ठीक है, यहां पर आप चेक करिए, पहली कैंडल, ये वन आवर का टाइम फ्रेम है, तो पहली कैंडल एक इंडिसाइसिव बनाई, इससे हमें इंडिकेशन मिल गया कि पूरी मार्केट आज के ट्रेडिंग सेशन पे रेंज बाउंड होने वाली है। दूसरी चीज, उसके बाद हम लोगों ने एक फॉल देखा, ये जो फॉल आया ये इंडिकेट कर रहा था कि मार्केट एक गिरावट कर सकती है। ठीक है, यहां पर बहुत ज्यादातर लोगों ने शॉर्ट पोजीशन बना रखी होगी डेफिनेटली। ठीक है, बिकॉज एक indecisive candle all time high पे है और उसको कंटिन्यू करते हुए एक रेड कैंडल ड्रॉ हुई है। ठीक है, तो यहाँ पर मल्टीपल शॉर्ट पोजीशंस इनिशिएट हुई होंगी, स्टॉप लॉस होगा इस लेवल पे इसका हाई और यानी कि ये वाली कैंडल का होगा। नेक्स्ट कैंडल आप देखेंगे तो एक बुलिश इनगल्फिंग कैंडल बनी, यानी कि इस पूरी कैंडल को इनगल्फ कर गई। उसके अलावा हम लोगों ने एक, अ, तीन कैंडल्स, लगातार तीन कैंडल्स इसी पे रेंज बाउंड दिखी। अब आप एक चीज नोटिस करेंगे, तीनों कैंडल नीचे आने की कोशिश कर रही थी। अगर आप विक्स को बहुत अच्छे से देख पा रहे हो, तीनों कैंडल नीचे आने की कोशिश कर रही थी, बट दोबारा ऊपर जाके ही क्लोजिंग दे रही थी। अब लास्ट वाली कैंडल की बात करें तो उन लोगों ने सारी कैंडल्स के हाइस को, सॉरी, सारी कैंडल्स के ओपन प्राइस को क्लोज करके यहां पर क्लोज करी है, which is a very good sign.
बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बनाई, यानी कि यहाँ पर जिन लोगों ने भी बना रखे थे अपने, अ, सेल पोजीशन, उन लोगों के स्टॉप लॉसेस यहाँ पर हिट हुए और वो लोगों ने बाय करा होगा, जिन लोगों ने सेल करा उसे तो बाय करा होगा, यहाँ पर और फ्रेश बाय पोजीशन इंडिकेट हुई होगी, लोगों ने लॉन्ग्स बनाए होंगे। सो यानी कि यहाँ पर एक कल गैप अप देखने को मिल सकता है, शायद कल एक गैप अप देखने को मिल सकता है। अब गैप अप इंडिकेट दो तरीके से कर सकता है, यानी कि अगर गैप अप आता है तो लोग वहां पर अपनी प्रॉफिट बुकिंग करेंगे और स्टॉक नीचे आएगा। यानी कि और क्या हो सकता है, या गैप अप ओपन होगा, थोड़ा सा नीचे आएगा, लोग और लॉन्ग पोजीशन इनिशिएट करेंगे, इंडेक्स और ऊपर जाएगा। दो पोजीशन है, दोनों पोजीशन को हम लोग बाद में स्टडी करेंगे। अभी हमें बात करनी है कि मार्केट लॉन्ग करने लायक है या शॉर्ट करने लायक है। इनडेफिनेटली मार्केट लॉन्ग करने लायक है। मार्केट क्या करेगी, मार्केट अब एक रेंज बाउंड हो जाएगी बिकॉज अपने प्रीवियस लाइफ टाइम हाई को क्रॉस करा है। सो मार्केट एक रेंज बाउंड होगी। Every dip is opportunity to buy. Fall आएगा डेफिनेटली गाइस, फॉल आएगा, but that fall should be opportunity to buy this particular Nifty. ठीक है, market range bound to up trend रह सकती है। ठीक है, तो इस बेसिस पे हम लोगों को ट्रेड करना है, range bound to sideways. Range bound की बात मैं क्यों कर रहा हूं, आप लोगों ने अगर इंडिया विक्स को देखा होगा तो इंडिया विक्स पे 12% की फॉल आई है, यानी कि अगर मैं बात करूं तो 17 रुपए पे अभी इंडिया विक्स ट्रेड कर रहा है, यानी कि वॉलेटिलिटी बिल्कुल कम हो चुकी है, यानी कि जो इन्वेस्टर्स, जो ट्रेडर्स का कॉन्फिडेंस है एक ट्रेंड में, वो बहुत ज्यादा अच्छा है, स्ट्रांग है। अब वो ट्रेंड बुलिश हो सकता है या तो वो बियरिश हो सकता है। चार्ट्स को बेसिस पे देखकर लग रहा है कि वो बुलिश है। सो यानी कि हम लोग कॉन्फिडेंस रखेंगे साइडवेज टू बुलिश, हमारे लिए मार्केट बुलिश होगी। अब अगर गैप अप खुलता है तो क्या करना है, अगर गैप अप खुलता है <clears throat> अगर गैप अप खुलता है तो हम लोगों को पेशेंसली वेट करना है। पहले 15 मिनट की कैंडल हम लोगों को बताएगी कि मार्केट का डायरेक्शन क्या रह सकता है, वो हम लोग आप लोगों को फर्स्ट इन्वेस्टमेंट के Telegram चैनल पे बता देंगे। Let's move to Bank Nifty. यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन करा हुआ है। आप लोगों को देखकर लग रहा होगा कि देख रहे हैं कि ये एक ट्रायंगल पैटर्न, एक राइजिंग ट्रायंगल पैटर्न पे काम कर रहा है। अगर आप देखेंगे एक रेजिस्टेंस लाइन, एक सपोर्ट लाइंस को कनेक्ट करा गया है तो पता चला एक रेंज के अंदर ये काम कर रहा है। एक रेंज के अंदर, एक ट्रायंगल पैटर्न के अंदर भी हम लोग एक चैनल पैटर्न देख रहे हैं। अगर आप देखेंगे, ये देखिए, ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा था, एक गैप अप ओपनिंग के साथ ब्रेकआउट दिया 9:15 पे, उसके बाद नीचे आया। नीचे आना चाहता तो अच्छे से नीचे आ जाता, बट नहीं आया, नीचे आया, एग्जैक्ट इसने ट्रेंड लाइन को टेस्ट करा, अब ये ऊपर जाना स्टार्ट कर रहा है। ये देख रहे हैं इस रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा है। मेरा जो स्टॉप लॉस होगा बैंक निफ्टी पे, वो स्टॉप लॉस होगा for thirty four thousand nine hundred and fifty rupees का। 34,950 का मेरा स्टॉप लॉस है एंड मैं लॉन्ग हूँ। जब मेरा 34,950 का स्टॉप लॉस ब्रेक होगा तभी मैं शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट करूंगा for a target of 34,400 to 34,200। But अभी के लिए मैं बिल्कुल लॉन्ग हूँ। अभी क्या करना है, आप लोग डेफिनेटली करंट लेवल्स पे भी ओपन होता है, you can go for a long in Bank Nifty. क्यों, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं।
पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखेंगे यहाँ पर हम लोग एक डेफिनेटली लॉन्ग पोजीशन इनिशिएट करके चल सकते हैं, ठीक है। अगर आप देखेंगे इसका एक ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट होने के बाद ये एक छोटा सा रेजिस्टेंस है, हर्डल है, करंटली ट्रेड कर रहा है 35,220 पे, 35,250 के ऊपर एक बाय बना है। हमारा पहला टारगेट होगा 35,400, 450 रुपीज़। बट अगर ये 34,950 के नीचे जाता है तो एक हैवी शॉर्ट पोजीशन भी बन सकती है। सो जब तक इस रेंज के अंदर हम लोग लॉन्ग रहेंगे, इस रेंज का ब्रेकआउट होता है तो और अच्छी पोजीशन आएगी, बट रेंज का ब्रेकडाउन होता है तो हम लोग एक सेलिंग प्रेशर डेफिनेटली एक इंडिकेट करके चल सकते हैं। सो आई होप मैंने आप लोगों को सारी नॉलेज प्रोवाइड करवा दी होगी। इंट्राडे स्टॉक्स मैंने आज प्रोवाइड करवाया ज़्यादा बिकॉज स्विंग trading के लिए मैं कल स्टॉक्स की लिस्ट आपके सामने प्रेजेंट करने वाला हूँ। दो स्टॉक्स मैं आप लोगों को और बताने वाला हूँ गाइस Instagram के अंदर, तो वहां पर हमें जरूर फॉलो करिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को फॉलो करने का लिंक दे रखा है। Telegram पे मैं निफ्टी बैंक निफ्टी के आप लोगों को कल के सेटअप्स बता दूंगा कैसे ट्रेड करना है, तो वहां पर भी आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं। So thank you so much guys for listening to me, listening this whole video. अगर आप लोगों को हमारी प्रेजेंटेशन पसंद आई है, हमारी चीज़ें समझ में आई है, so please like this video. Let's aim for 1500 likes and please subscribe to our channel. Thank you so much guys, bye bye.